Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत two colour का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, girls top, girls jacket, cap, बच्चों के all project, cap, blanket, socks आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। तो देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, फर्स्ट रो में हमारा ये फर्स्ट कलर आएगा। आप अपने हिसाब से कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए पहला फंदा हम उतार लेंगे इस तरीके से। अब नेक्स्ट फंदे में हमने सेकंड कलर को ऐड कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हम सेकंड कलर को ऐड करेंगे इस तरीके से। देखिए, ये देखिए, ये देखिए एक फंदा हमने सेकंड कलर से बुन के उतार दिया। अब नेक्स्ट फंदे को हमने ऐसे डबल रोल करके बुन लेना है। ये देखिए, फिर नेक्स्ट फंदा ऐसे सिंगल बुनेंगे। ये देखिए, अब नेक्स्ट हमने इन्हीं चार फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, ये देखिए। फिर नेक्स्ट देखिए, एक फंदा ऐसे सीधा बुनेंगे, एक फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब नेक्स्ट फिर इन्हीं चार फंदों का प्रोसेस रिपीट होगा। एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा हमने सीधा बुन के उतारना है, एक फंदा हमने इस तरीके से डबल रोल करके बुन लेना है, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर नेक्स्ट देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। अब नेक्स्ट देखिए ये पहला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे और जो डबल वाला फंदा है इसको हम सिंगल करेंगे। फिर इन फंदों को देखिए, इन दोनों फंदों को भी वापस ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे। अब देखिए ये जो सेकंड कलर वाले तीन फंदे हैं इनको एक साथ बुनना है और तीन फंदे बना लेने हैं। एक सिलाई में धागा लपेटेंगे दो, फिर इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे तीन। ये देखिए अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको हम ऐसे बिना बुने उतारेंगे राइट नीडल में। अब देखिए जो डबल वाला फंदा है इसको सिंगल करेंगे। फिर देखिए इन दोनों फंदों को वापस ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब नेक्स्ट इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे। जो सेकंड कलर वाले तीन फंदे हैं इनको हमें एक साथ बुनना है और तीन फंदे बना लेने हैं। एक सिलाई में धागा लपेटेंगे दो, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे तीन। अब नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा। एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब नेक्स्ट फंदा भी हमने बिना बुने उतारना है और देखिए जो डबल वाला फंदा है इसको सिंगल करना है। फिर इन दोनों फंदों को देखिए वापस ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब देखिए सेकंड कलर वाले तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, तीन फंदे बना लेंगे, एक, दो और तीन। अब नेक्स्ट ये फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है। अब नेक्स्ट देखिए ये फंदा हम बिना बुने उतारेंगे राइट निडल में, डबल वाला फंदा सिंगल कर लेंगे। अब वापस इन दोनों फंदों को ऐसे लेफ्ट निडल में डालेंगे और ये जो सेकंड कलर वाले तीन फंदे हैं इनको एक साथ बुनेंगे और देखिए तीन फंदे बना लेंगे। एक सिलाई में धागा लपेटा, दो, फिर ऐसे तीन, फिर लास्ट का फंदा बुन लेंगे इस तरीके से। देखिए अब देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए, अब फिफ्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा। तो देखिए पहला फंदा हमने बुन के उतार लेना है। अब देखिए नेक्स्ट फ्रंट साइड से जो हमारी फिफ्थ रो आएगी उसको हम फर्स्ट कलर से बुनेंगे और सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब देखिए बैक साइड की तरफ से देखिए जो ये धागे हैं ना, इनको ऐसे उठाएंगे राइट निडल में और इसको भी ऐसे लेफ्ट निडल में, ये देखिए इस तरीके से शिफ्ट करेंगे। अब देखिए जो ये बिना बुना फंदा है इसके साथ इस धागे को भी बुन लेंगे। तो ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और इस तरीके से बुन लेंगे। ये देखिए तो ऐसे में हमारी बैक साइड से फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए अब देखिए नेक्स्ट फंदे सीधे आ जाएंगे। अब देखिए नेक्स्ट बैक साइड की तरफ से देखिए जो ये धागा छूटा है इसको उठाएंगे राइट निडल से और इसको ऐसे लेफ्ट निडल में शिफ्ट करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे के साथ इस धागे को भी बुन लेंगे। तो देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और इस तरीके से बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर देखिए ये बैक साइड की तरफ से ये जो ये धागा छूटा हुआ है इसको उठाएंगे राइट निडल में और इसको इस तरीके से लेफ्ट निडल में शिफ्ट करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे के साथ इस धागे को बुन लेंगे। पूरे पैटर्न में हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो, अब सेवन्थ रो में हमारा सेकंड कलर आएगा। तो देखिए दो फंदे हम बुन के उतारेंगे इस तरीके से। देखिए थर्ड रो में हमने स्टार्टिंग में एक फंदा बिना बुने उतारा था और सेवन्थ रो में हमने स्टार्टिंग में दो फंदे बुन के उतारने। अब नेक्स्ट फंदा हमारा बिना बुने आ जाएगा। तो देखिए हमारा ये पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होने लग गया। फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए एक फंदा सीधा, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर एक फंदा सीधा आ जाएगा, एक फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा बिना बुने, फिर देखिए नेक्स्ट एक फंदा सीधा, एक फंदा डबल रोल करके बुनेंगे, फिर लास्ट में एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए पहला फंदा उतारेंगे। अब नेक्स्ट देखिए इस फंदे को डबल से सिंगल करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट दो फंदे एक साथ बुनेंगे और दो से दो फंदे बना लेंगे। तो देखिए एक, फिर आगे वाला फंदा बनेंगे दो, फिर नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, डबल वाले फंदे को सिंगल करेंगे, फिर वापस इन दोनों फंदों को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और देखिए तीन फंदे बना लेंगे, एक सिलाई में धागा लपेटेंगे दो, फिर बुन के तीन, फिर एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, डबल वाले फंदे को सिंगल करेंगे, फिर इन दोनों फंदों को वापस लेफ्ट नीडल में रखेंगे और तीनों को एक साथ बुनेंगे। सेकंड कलर वाले फंदे तीन फंदों को एक साथ बुनना है और तीन फंदे बना लेने हैं। फिर एक फंदा बिना बुने, नेक्स्ट फंदा देखिए जो सेकंड कलर वाला है इसको बिना बुने उतारेंगे, डबल वाले को सिंगल करेंगे, फिर वापस इन दोनों फंदों को ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बना लेंगे। फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, लास्ट के दो फंदे उल्टे बुन लेंगे इस तरीके से देखिए। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा फर्स्ट कलर आएगा और हमारा पैटर्न रिपीट होगा। नाइन्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं आठ सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.